दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आपको हर रोज़ वीडियो दी जाती है जो कि आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होती है, जैसे कि उत्तराखंड पुलिस, VDO, VPDO, बंदी रक्षक, पटवारी, या फिर जो अभी सचिवालय रक्षक की भर्ती आई हुई है, या फिर जो कोई आने वाली अभी भर्ती है। अगर आप एसआई, कांस्टेबल सभी तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों इस वीडियो को देख सकते हैं, कहीं का कुछ भी पूछा जा सकता है। सभी क्वेश्चन दोस्तों परीक्षा वाणी बुक से लिए गए हैं और कुछ क्वेश्चन इसमें वैसे भी हैं जो कि पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। ज़्यादातर आज के वीडियो में जो पिछले पेपर में पूछे गए ज़्यादातर वही क्वेश्चन है। बाकी हर रोज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कुछ ना कुछ देते रहता हूँ। तो चलिए आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो ये है दोस्तों आज हमारा पहला प्रश्न है। पहले मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। ये दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ये आप देखेंगे अभी, और आपको बताना है कि कमेंट बॉक्स में कितने आपके सही हुए। ये देखिए दोस्तों बड़े बड़े एग्जाम में या कोई भी एग्जाम है तो सब में लगभग पूछे गए। तो इतने क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं, पूरे पंद्रह क्वेश्चन है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, अगर पुराने हैं तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर करना है। तो पहला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों ये, उत्तराखंड में ई वे बिल व्यवस्था की शुरुआत कब से हुई, या राज्य में ई वे बिल व्यवस्था कब से लागू हुई, या किस तरह से भी बन सकता है उत्तराखंड में ई वे बिल व्यवस्था कब आया। तो उत्तराखंड में ई वे बिल व्यवस्था की शुरुआत कब से हुई, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसी न किसी एग्जाम में जरूर बन सकता है। 20 अक्टूबर 2018, 20 अप्रैल 2018, 20 अक्टूबर 2019 या फिर 20 अप्रैल 2019। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ऑप्शन भी काफ़ी कंफ्यूजन वाले हैं। जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर ए सोचा है 20 अक्टूबर 2018, दोस्तों आप बिल्कुल गलत हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी 20 अप्रैल 2018 को उत्तराखंड में ई ए बिल व्यवस्था की शुरुआत हुई थी। अब दोस्तों ई ए बिल व्यवस्था जो कि मतलब कि एक जीएसटी से ही उसके अंतर्गत है, उससे संबंधित है। तो जीएसटी उत्तराखंड में अगर पूछा जाता है कि ये कब आया, तो जीएसटी दोस्तों जैसे पूरे भारत में कब आया था, तो 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ था, 1 जुलाई 2017 से, तभी उत्तराखंड में भी तभी आया था। और उत्तराखंड एक बार एग्जाम में बना था कि प्रश्न, उत्तराखंड जीएसटी लागू करने वाला भारत का या फिर देश का कौन सा राज्य है, जीएसटी लागू करने वाला भारत का उत्तराखंड कौन सा राज्य है, इस तरह से बना था। तब आपको याद रखना है तो ये पांचवा राज्य था, पांचवा राज्य, और पहला राज्य था असम। तो उत्तराखंड था पांचवा राज्य। ये आपको बिल्कुल याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है आने वाले समय में भी, अभी भी पूछा गया था, आने वाले समय में भी क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनेगा। अब दोस्तों जो दो मई को ये मतलब कि जो जीएसटी बिल था वो विधानसभा, क्योंकि हमारे यहाँ विधान परिषद है नहीं, तो 2 मई 2017 को विधानसभा में पेश किया गया था जीएसटी। और उसके बाद राज्यपाल ने, क्योंकि दोस्तों जो देश के लिए कानून बनते हैं पहले वो लोकसभा, राज्यसभा, फिर राष्ट्रपति के पास, जैसे कि किसी में भी आ सकता है पहले, तो हमारे यहाँ सिर्फ विधानसभा है जैसे राज्य में। तो 2 मई 2017 को विधानसभा में पेश किया गया। उसके बाद वहाँ से फिर जो राज्यपाल ने अंतिम अपने हस्ताक्षर किए, वो किए थे तीस जून 2017 को राज्यपाल ने अपनी इसमें मंजूरी दी थी, किसमें? जीएसटी में। तो इतना आपको याद रखना है। उत्तराखंड में ई बिल व्यवस्था की शुरुआत कब हुई थी? तो 20 अप्रैल 2018 को। ये आपको याद रखना है। जीएसटी राज्य लागू करने वाला कौन सा राज्य नंबर का था, राज्य था? तो पांचवा नंबर का था। और 1 जुलाई 2017 से ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ से दोस्तों किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए, अभी मैंने आपको पूरा दिखा दिया। टपकेश्वर मंदिर स्थित है, सिर्फ इतना ही प्रश्न बना था। और ये विधि सहायक 2018 जो कि लॉ वाला होता है एग्जाम, उसमें पूछा गया था। बागेश्वर, हरिद्वार, देहरादून या फिर चमोली में। टपकेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों ये टपकेश्वर मंदिर है आपका ऑप्शन नंबर सी, कहाँ है? देहरादून में। तो देहरादून में टपकेश्वर मंदिर। तो दोस्तों ये टपकेश्वर मंदिर जहाँ पर कि स्वर आए पीछे से, जैसे जागेश्वर या बागेश्वर, तो स्वर मतलब जहाँ पर आ जाए तो शिव जी का मंदिर होता है। ये अक्सर आपको पता होगा, जैसे जागेश्वर, बागेश्वर या और भी जितने भी हैं, तो पर्यायवाची में भी अगर स्वर स्वर लगा देंगे तो आप पीछे से, तो वो भी शिव जी के ही बन जाते हैं लगभग लगभग। तो भगवान शिव का यहाँ पर प्राचीन मंदिर है। ये दोस्तों एक गुफा मंदिर के रूप में भी। अब गुफा मंदिर कैसे कि जो लोग उधर गए होंगे, जिन्होंने देखा होगा, नहीं गए तो अगली बार जब आप जाएँ देहरादून जरूर देखें, या जो वहाँ से हैं उनको तो भली भांति पता होगा। यहाँ दोस्तों गुफा है और एक चट्टान मतलब कि अंदर है, तो वहाँ निरंतर जो होता है कि लगातार पानी टपकते रहता है, तो इसलिए इसका नाम क्या है? टपकेश्वर मंदिर। और यहाँ शिवरात्रि को, जब शिवरात्रि होता है, अब शिवरात्रि भी भगवान शिव से संबंधित है, क्योंकि शिव और टपकेश्वर तो भी केश्वर तो भगवान शिव से ही आ गया, जैसे बागेश्वर, स्वर भी सब शिव जी से ही संबंधित होते हैं, जागेश्वर, तो ये इसलिए शिवरात्रि को यहाँ मेला लगता है। और यहाँ द्रोण गुफा भी है, द्रोण गुफा भी इसे कहते हैं, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। देहरादून में है टपकेश्वर मंदिर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन दोस्तों उत्तराखंड एसआई दरोगा भर्ती जो 2015 में हुई थी उसमें पूछा गया था। अब आपके लिए बिल्कुल आसान होगा, आपको लगेगा ये बच्चों वाला प्रश्न है, पर दोस्तों एग्जाम में आपको एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन सही करने होते हैं। इतने बड़े एग्जाम में भी आपको लगेगा कि बिल्कुल आसान प्रश्न पूछा गया, हालांकि आपने पढ़ लिए, जिन लोगों ने नहीं पढ़ी तो उनके लिए ये भी मुश्किल प्रश्न है। कौन सी नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक बहती है? मैंने कई बार आपको पिछले जो वीडियो दिए उनमें बताया है कि केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक मंदाकिनी, अलकनंदा, सरयू या फिर भागीरथी। तो दोस्तों भागीरथी, उत्तरकाशी, सरयू, बागेश्वर, अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम होता है रुद्रप्रयाग में। पर केदारनाथ से रुद्रप्रयाग तक जो नदी बहती है वो है हमारी कौन सी? मंदाकिनी। मंदाकिनी ये आपको बिल्कुल याद रखना है। मंदाकिनी चौराबाड़ी ग्लेशियर से निकलती है, चौराबाड़ी ताल से रुद्रप्रयाग में स्थित है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी दोस्तों पूरे पंच प्रयाग जो है वो आपको याद होने चाहिए, पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, फिर वीडियो और लंबी हो जाती है कि कहाँ पर, जैसे ऊपर से फर्स्ट प्रयाग, विष्णु प्रयाग और नीचे से देव प्रयाग, पांचवा प्रयाग, बाकी प्रयाग बहुत है, मान्यता सिर्फ पांच प्रयागों को ही है। पिछले वीडियो में इनके बारे में डिटेल में बताया है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ये भी इसी तरह से पूछा गया था, नंदी कुंड स्थित है। आप देखेंगे कि बिल्कुल इतने ही मतलब इतने छोटे प्रश्न से नंदी कुंड स्थित है, सीधे एक पूछ दिया, जैसे आपसे पूछा वशिष्ठ गुफा स्थित है, बस सिर्फ इतना ही पूछ दिया। तो आपको छोटी छोटी चीज़ें याद होनी चाहिए। नंदी कुंड स्थित है, हाईकोर्ट स्टेनोग्राफर का एग्जाम था 2015 में, उसमें पूछा गया था। चमोली, देहरादून, नैनीताल या फिर रुद्रप्रयाग। जो जो लोग चमोली वाले हैं वो बिल्कुल गलत हैं। नंदी कुंड है कहाँ? रुद्रप्रयाग में। नंदी कुंड है रुद्रप्रयाग में। नंदा कुंड है कहाँ? पिथौरागढ़ में। हंस कुंड, रैतस कुंड, ये सब रुद्रप्रयाग में है। तप्त कुंड बद्रीनाथ में है। बाकी बहुत सारे कुंड हैं उत्तराखंड में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाईकोर्ट क्लर्क 2015 इसमें एग्जाम में आया हुआ है। कुमाऊं की चित्रकला पुस्तक के लेखक हैं। इसी तरह से पूछा गया था कि कुमाऊं की चित्रकला के पुस्तक लेखक कौन है इसके? कुमाऊं की चित्रकला, doctor Yashodhar Mathpal, doctor Shekhar Pathak, doctor Om Prakash, doctor Masanti Pathpal. तो शेखर पाठक की दोस्तों मैं आपको एक पिछली वीडियो में बताया था कि एशिया की पीठ पर किसने लिखी थी? शेखर पाठक और उमा भट्ट ने। एग्जाम में ये भी पूछा गया है, ये आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए। इनकी और एक और रचना कि उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा, ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट है कि कई बार पूछी गई है। उत्तराखंड में कुली बेगार प्रथा किसने लिखी है? तो डॉक्टर शेखर पाठक ने लिखी है। पहाड़ संस्थान भी इनके द्वारा जो अस्कोट आराकोट अभियान है, जो पहाड़ संस्था, इसके संस्थापक भी हैं डॉक्टर शेखर पाठक। और कुमाऊं की चित्रकला किसकी हो जाएगी? तो डॉक्टर यशोधर मठपाल की, डॉक्टर यशोधर मठपाल। अब दोस्तों डॉक्टर यशोधर मठपाल आपने कुछ और पढ़ा होगा, जैसे पेटशाल गुफा की खोज किसने की, तब आपके मन में कौन आएंगे? डॉक्टर यशोधर मठपाल। कब की थी पेटशाल? पेटशाल की खोज कब की थी? उन्नीस सौ नवासी में। फड़कानौली की कब की थी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बोलिए बोलिए उन्नीस सौ पिचासी में। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी इनका जो संग्रहालय है यशोधर मठपाल संग्रहालय, ये भीमताल में है। बाकी और भी बहुत कुछ इनके बारे में है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये इसी तरह से एग्जाम में पूछा गया था, श्रीदेव सुमन ने स्थापित किया था। ये किस एग्जाम में आया था? मुख्य सेविका 2015 में। गढ़देश सेवा संघ, कुमाऊं संघ, हिमालय हिमालय गढ़वाल हिमालय संघ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों गढ़देश सेवा संघ, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में, श्रीदेव सुमन। अभी जो एक हाल का एग्जाम हुआ था दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि उस एग्जाम में पूछा गया था कि श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम क्या था, वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम क्या था, ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। जिन जिन लोगों को पता है, अनुभवी है, अगर नहीं भी है तो कहीं ना कहीं ढूंढ कर आप ज़रूर बता सकते हैं। आजकल सब कुछ साधन उपलब्ध हैं।
और दोस्तों श्रीदेव सुमन का जो दिवस है मनाया जाता है 25 जुलाई को, क्योंकि 25 जुलाई 1944 को इनकी जो भूख हड़ताल थे, चौरासी दिन के भूख हड़ताल के बाद मृत्यु हुई थी कि मतलब शहीद श्रीदेव सुमन कहा जाता है, इनको शहीद का दर्जा दिया जाता है, शहीद श्रीदेव सुमन। और बाकी ये बहुत ही मतलब कि जो बचपन से ही इन्होंने बहुत सारे काम किए, जैसे गढ़देश सेवा संघ और भी कई चीज़ों में, जैसे देहरादून में जो भी कुछ आंदोलन होते थे उनमें भी भाग लेते थे। और बाकी फिर टिहरी राज्य के खिलाफ, फिर बाकी दोस्तों जब ये टिहरी में प्रवेश करना चाह रहे थे उस समय इनको बंदी बना लिया गया। फिर इनकी चौरासी, फिर उस समय राजा कौन थे, तो राजा थे नरेंद्र शाह थे। फिर बाकी इनकी चौरासी दिन के भूख हड़ताल के बाद मृत्यु हो गई थी। बाकी लंबा है डिटेल में, बाकी इसके इनके बारे में बाद में मैं आपको डिटेल में पूरी वीडियो दूंगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है ये दोस्तों बीपीडीओ 2018 यानी कि ग्राम पंचायत विकास अधिकारी 2018 में पूछा गया। तो अब आपको आसान लग रहा होगा, उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान स्थित है। उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान स्थित है। इसी तरह से एग्जाम में पूछा गया था देहरादून, रुद्रपुर, रुड़की या फिर हरिद्वार। तो दोस्तों रुद्रपुर में नहीं है तो यह कहाँ, रुड़की में। देहरादून में भी नहीं है तो यह कहाँ है, रुड़की में सिंचाई अनुसंधान संस्थान। अब दोस्तों पहले तक क्या था कि जो सिंचाई अनुसंधान संस्थान है ये उत्तर प्रदेश सिंचाई विभाग द्वारा लखनऊ में मतलब कि ये था, पहले लखनऊ में स्थापना हुई थी। इसको अगर आएगा कि रुड़की कब लाया गया तो रुड़की लाया गया कब, उन्नीस सौ छियालीस में। भारतीय नहीं उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान रुड़की में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी रुड़की में एग्जाम पूछा गया था केंद्रीय भवन अनुसंधान कहाँ स्थित है, तो रुड़की में स्थित है। रुड़की में इंजीनियरिंग कॉलेज है, ये आपको पता है, थॉमसन इंजीनियरिंग कॉलेज जो पहले स्थापना हुई थी उसकी अठारह सौ सैंतालीस के समय। और रुड़की में ही जो आर्मी में जैसे जो बीजी सेंटर है, लड़के वहाँ ट्रेनिंग करने जाते रहते हैं, पूरे भारत से आते हैं, BAG centre, Bengal engineer groups जो बीजी सेंटर है, तो ये कहाँ है, रुड़की में। बाकी रिलेशन भर्ती हो, बीएजी की भर्ती ये होती रहती है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी बी एच ई एल हरिद्वार में, हरिद्वार में सब कुछ है, कुंभ भी होने वाला है। देहरादून में तो पूछो मत कि कितने संस्थान है, सबसे ज़्यादा देहरादून में। अगर तुक्का भी मारना हो तो कभी आप देहरादून मार सकते हैं। तो बाकी आप समझ सकते हैं कि देहरादून में अगर मारना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर देहरादून में ही आपको संस्थान मिलेंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है कि कुमाऊं परिषद का गठन किस वर्ष किया गया, 1916, 1900, 1905 या फिर 1903। ये भी दोस्तों बीपीडीओ ग्राम पंचायत विकास अधिकारी का पेपर हुआ था 2018 में, उसमें ये पूछा गया था। बाकी दोस्तों ऑप्शन भी कतई दूर दूर के हैं इसमें, 1900, 1916, तो इसका सही उत्तर है 1916 में कुमाऊं परिषद का गठन हुआ था। कहाँ हुआ था, अल्मोड़ा में हुआ था। किन किन के प्रयासों से हुआ था थोड़ा मैं आपको बताता हूँ। बाकी पिछले वीडियो में मैंने आपको इनके बारे में, कुमाऊं परिषद के बारे में थोड़ा बताया था। तो जैसे कि उत्तराखंड में सामाजिक, आर्थिक और जैसे जो राजनीतिक गतिविधियां हैं उनको जो समस्याएं होती हैं उत्तराखंड की, तो उनको हल करने के उद्देश्य से कौन कौन थे इसमें शामिल, गोविंद बल्लभ पंत जी, जीबी पंत, भारत रत्न से सम्मानित जीबी पंत हमारे, हरगोविंद पंत, हर गोविंद पंत ये थे, बद्रीदत्त पांडे, इन लोगों के पर इन, इन्होंने जो क्या है कुमाऊं परिषद का गठन किया था कब? 1916 में। और इसका पहला अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो 1917 में। ये हुआ था कहाँ? अल्मोड़ा में। ये एग्जाम में सीधे सीधे पूछ लिया गया था कि कुमाऊं परिषद का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था, तो आपको बताना कब हुआ था? 1917 में। दूसरा अधिवेशन कहाँ हुआ था? हल्द्वानी में हुआ था 1918 में। तीसरा 1919 में कहाँ हुआ था? कोटद्वार में। चौथा कहाँ हुआ था? तो बागेश्वर में, नहीं सॉरी बागेश्वर कहाँ, काशीपुर में, काशीपुर। बाकी फिर कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय हो गया था 1926 में। 1923 में मुकुंदी लाल, 1926 में जब मुकुंदी लाल ने अध्यक्षता की थी, और जो 1923 का था कांग्रेस अधिवेशन, तो ये हुआ था दोस्तों कहाँ? टनकपुर में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी जो 1926 वाला लास्ट था वो गनियातोली में हुआ था। गनियातोली कहाँ? रानीखेत में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बाकी 1903 में हप्पी क्लब की स्थापना की थी गोविंद बल्लभ पंत जी ने। आप सोचे कि इनका जन्म आपने पढ़ा होगा तो 10 सितंबर अठारह सतासी दिया हुआ है। बाकी इनका जो असल जो असल, मतलब कि जो जिस दिन पैदा हुए थे, बाकी ये आप कह सकते हैं कि स्कूल वाला जन्मदिन या कुछ रहा होगा। तो बाकी इनका जो दूसरा जन्मदिन वो भी मेरे को याद नहीं आ रहा, जो मतलब कि किताब में तो जैसे 10 सितंबर अठारह सतासी दिया हुआ है, बाकी इनका जो असली वाला जन्मदिन था वो अलग था। बाकी इसी दिन को उत्तराखंड में उत्तराखंड गौरव दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। किसके जन्म दिवस को? पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी के जन्म दिवस को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, अभी आपके लिए प्रश्न बचे हुए हैं, सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए। अपर निजी सचिव 2017 के में आया हुआ प्रश्न ये। अब इसमें बहुत से लोग अभी आप इन दो ऑप्शन में से मुझे पता है आप जरूर अभी थोड़ा सा आपको लगेगा कि इसका ये होना चाहिए। उत्तराखंड राज्य में वर्तमान विधानसभा क्षेत्रों की संख्या क्या है? इसी तरह से बना था प्रश्न, जैसे इसमें लिया है मैंने, जैसे एग्जाम में पूछा गया था वैसा सेम इसमें डिक्टो मैंने यहाँ पर इसको टाइप किया है। तो इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी नहीं है। उत्तराखंड राज्य में वर्तमान विधानसभा क्षेत्रों की संख्या कितनी है? सत्तर। तो कुल हो जाएगा सत्तर प्लस एक, यहाँ पर होता है मनोनीत। तो इसका सही उत्तर दोस्तों जो आयोग के द्वारा दिया गया था यूकेपीएससी के द्वारा, तो वो सत्तर था। मैं भी इसमें आपको सत्तर ही बताऊंगा संख्या कितनी है। कुल संख्या तब इकहत्तर हो सकती है, बाकी सत्तर है, ये आपको बिल्कुल याद रखनी है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये भी अपर निजी सचिव 2017 में इसी एग्जाम में पूछा गया था। उत्तराखंड राज्य की स्थापना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अब जिन लोगों ने नहीं पढ़ा उनके लिए तो ये भी दिक्कत हो सकती है, बाकी आप तो जो अनुभवी लोग हैं उनके लिए तो फिर कहेंगे कि आप बच्चों वाला प्रश्न है, वो भी इतने बड़े एग्जाम में पूछा गया। जी हाँ दोस्तों, एग्जाम में प्रश्न इसी तरह से बनते हैं। बाकी आप देख रहे हैं किसने एग्जाम में आपके लिए सब एग्जाम के प्रश्न लेके आया हूँ, बाकी आपको वहाँ बिल्कुल सही करने रहते हैं। बाकी सौ नंबर आपके जैसे वन डे एग्जाम है, सौ क्वेश्चन उसमें पूछे जाने हैं आपके। बाकी आपको भी आ रहे हैं, आपको आ रहे हैं साठ आ रहे हैं, किसी को पचास आ रहे हैं, पचपन आ रहे हैं, या फिर बासठ तिरसठ में आ रहे हैं।
जो लोग दोस्तों पैंसठ प्लस या फिर जो ज़्यादा नंबर लाएंगे, कोई सत्तर ले आएंगे, कोई पचहत्तर ले आएंगे, कोई बयासी ले आएंगे, कोई पचासी ले आएंगे, तो आपको मेरिट में बनना होता है। बाकी कई लोग फिर कहेंगे कि अंत में जीरो दशमलव दो पच्चीस से नहीं हुआ, एक नंबर से नहीं हुआ, तीन नंबर से रुक गया, तो इसलिए वहाँ आपको क्वेश्चन सही करने रहते हैं। माना ये अपर निजी सचिव में आया हुआ है, तो बाकी यही होता है, एग्जाम में कन्फ्यूजन हो जाती हो जाती है बहुत सारे, तो इसलिए प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। उत्तराखंड राज्य की स्थापना दिवस की स्थिति को मनाया जाता है, तो इसका सही उत्तर नौ नवंबर को, क्योंकि नौ नवंबर को उत्तराखंड की स्थापना हुई थी, तो नौ नवंबर दो हज़ार को, तो उत्तराखंड राज्य दिवस कब मनाएंगे, तो नौ नवंबर को मनाएंगे। एक नवंबर को किस राज्य की हुई थी, तो एक नवंबर को हो जाएगा दोस्तों कौन, पहले आएगा कौन, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। तो एक नौ पंद्रह को एक बार एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन बना था कि भारत का छब्बीसवां राज्य कौन सा है, छब्बीसवां राज्य जिसकी स्थापना हुई थी, तो वो कौन हो जाएगा, छत्तीसगढ़ एक नवंबर दो हज़ार को, पंद्रह नवंबर को झारखंड, नौ नवंबर को उत्तराखंड, तीनों राज्य एक साथ बने थे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये क्वेश्चन भी दोस्तों अभी हाल ही के में आबकारी में भी पूछा गया, पर्यवेक्षक में पूछा गया और भी एग्जामों में पूछा गया कि उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया। इसी तरह से बना था, इसी तरह से मैंने यहाँ पर लिया हुआ, एक अप्रैल 2016, एक मार्च 2016, 27 मार्च 2016। तो जो अनुभवी है उनके लिए बिल्कुल आसान है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो वो लोग ध्यान दें कि 27 मार्च 2016 को उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लगाया गया था पहली बार। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और 27 मार्च से कब तक लगा था, तो ये आप जो अनुभवी लोग हैं वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए। 27 मार्च से मई तक लगा था, मई कितनी तारीख तक लगा था वो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है चौफुला क्या है। दोस्तों अब आप कहेंगे ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, UKPSC R O A R O समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी, ये दोस्तों ऐसी जॉब है, सचिवालय वाली जॉब है, इसके लिए लोग तरस जाते हैं, बेहतरीन जॉब है। इस जॉब में अगर आपका चयन हो जाता है तो बाकी जो सुकून मिलेगा यहाँ जाने के बाद इस जॉब में यूकेपीएससी के द्वारा आर ओ आर ओ की जो भर्ती कराई जाती है तो मतलब कि बहुत अच्छी जॉब है। चौफुला क्या है, तहसील, नृत्य, लोक वाद्य, पवित्र स्थल, इसी तरह से बना था। चौफुला तहसील नहीं है, चौफुला है नृत्य, नृत्य है नृत्य। दोस्तों याद रखिए ये कहाँ मनाया जाता है, तो गढ़वाल में महिला और पुरुषों के द्वारा किया जाता है। इसमें किस रस की प्रधानता है, तो श्रृंगार भाव प्रधान गीत मतलब कि ये होता है। इसमें मतलब कि मान्यता है कि दोस्तों जो माता पार्वती थी उन्होंने शिव को प्रसन्न करने के लिए ये जो नृत्य ये किया था। और इसमें दोस्तों कोई जो मतलब कि लोक वाद्य यंत्र है या इस तरह के कुछ इसमें नहीं बजाए जाते, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और जो पुरुष नृत्य करते हैं उनको क्या कहा जाता है इसमें, ये भी एक, एक बार बना था, तो उनको कहा जाता है चौफुला, चौफुला। और जो स्त्री जो महिला नृत्य करते हैं उनको कहा जाता है क्या, चौफुलो, चौफुलो। बस ये भी एग्जाम में बन, एक बार बना था प्रश्न। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन ये भी UKPSC R O R O सहायक समीक्षा अधिकारी समीक्षा अधिकारी जो पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था। उत्तर उत्तर काशी का प्राचीन नाम था, इसी तरह से बना था, इसी तरह से मैंने लिया हुआ है। सुदर्शन क्षेत्र, बाड़ाहाट, वरुणावत या फिर मढ़। मढ़ था लाखा मंडल का, सुदर्शन क्षेत्र हो जाएगा इसका देवप्रयाग का, तो बाड़ाहाट हो जाएगा उत्तर, सॉरी बाड़ाहाट हो जाएगा किसका, उत्तर काशी का। गोविषाण हो जाएगा काशीपुर का। कई लोग गोविषाण और बाड़ाहाट में कंफ्यूज रहते हैं, तो गोविषाण है काशीपुर का, बाड़ाहाट है उत्तर काशी का। तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना होइए, गोविषाण किसका, काशीपुर का, बाड़ाहाट किसका, उत्तर काशी का। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद एक क्वेश्चन और बच्चा है, श्यामला ताल कहाँ स्थित है? समाज कल्याण विभाग 2017। इसी एग्जाम में आप कहेंगे कि ऐसा क्वेश्चन आया है, फॉरेस्ट गार्ड में भी आया था और भी एग्जामों में आया है। श्यामला ताल कहाँ स्थित है? श्यामला ताल कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा, चंपावत, चमोली या फिर नैनीताल। तो श्याम ताल दोस्तों ये है कहाँ? चंपावत, चमोली नहीं है, यह है कहाँ? चंपावत में। श्यामला ताल और झिलमिल ताल, ये ताल आप बिल्कुल याद रखिए कि ये कहाँ है, चंपावत में, बिल्कुल याद रखने हैं। तड़ाक ताल अल्मोड़ा में है, चमोली में तो कितने ताल हैं पूछो मत। नैनीताल को भी सरोवर नगरी कहा जाता है और लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड भी नैनीताल को ही कहा जाता है। बाकी नैनीताल में बहुत सारे ताल हैं, बाकी डिटेल में बहुत पढ़ाऊंगा जब बहुत जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। बाकी चमोली में तो सबसे ज़्यादा ताल कहाँ है, चमोली में है, और फिर नैनीताल में भी बहुत सारे ताल हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नल दमयंती ताल, राम सीता ताल, खुद नैनीताल, भीम ताल, चमोली में बेनीताल, आदिबद्दी ताल, मातृका ताल, बहुत सारे ताल हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ये भी समाज कल्याण विभाग 2017 में आया था और आज का आपका आखिरी क्वेश्चन है। बाल गंगा निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो समाज कल्याण के एग्जाम में आया था, बाल गंगा निम्न में से किसकी सहायक नदी है? भागीरथी, भिलंगना, मंदाकिनी, पिंडर। तो बाल गंगा, मंदाकिनी और अलकनंदा रुद्रप्रयाग में अभी जो उत्तराखंड सब इंस्पेक्टर के एग्जाम में आया था अभी पढ़ा था। अलकनंदा और पिंडर का संगम कहाँ होता है? अलकनंदा और पिंडर, तो ये होता है कहाँ? कर्णप्रयाग में। तो भागीरथी, भिलंगना नहीं, भागीरथी, बालगंगा और भिलंगना, तो किसकी सहायक नदी है? बालगंगा और भिलंगना जो है भिलंगना की सहायक नदी कौन? बाल गंगा। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। या बाल गंगा को बाल खिला भी कहा जाता है, अगर बाल खिली या बाल खिला इस तरह से एग्जाम में मिले तब आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? ये कहाँ से होता है? तो महासर ताल। महासर ताल वही ताल है जिसको कि भाई बहन ताल भी कहा जाता है और ये भी एग्जाम में पूछ लिया गया था। और महासर ताल कहाँ स्थित है? सहस्त्र ताल के निकट है। सहस्त्र ताल गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ी झील या ताल है सहस्त्र ताल। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बाकी कहने के लिए मात्र पंद्रह क्वेश्चन थे, बाकी आपने देखा होगा कि पंद्रह गुणा तीन यानी कि पैंतालीस प्रश्न तक लगभग लगभग आपके हो ही गए होंगे। इतना कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आपको जानने को मिला। बाकी वीडियो हमारी हर रोज़ आती है, आप लोग तैयारी करते रहिए दोस्तों।
बहुत जल्दी, क्योंकि ऐसा मौका आपके साथ फिर शायद ही फिर इतनी जल्दी आए, क्योंकि आप खुद देखिए 2016 की 15 की उस टाइम पटवारी आई थी, ऐसा ही आई थी, क्योंकि चुनाव से पहले ये सब आता है। उस समय भी चुनाव होने थे 2017 में, तो चुनावी रण, चुनावी गेम सब ये होता है, ज़्यादातर उसी समय भर्तियाँ उत्तराखंड में निकलती है। बाकी जो बंदे फिर 2017 के बाद 18 के बाद तैयारी कर रहे थे तो उनको बीच तक कुछ ज़्यादा मिला नहीं, क्योंकि उस बीच बहुत से लोगों ने तैयारी की, अच्छी तैयारी की, वैकेंसी नहीं आई, फिर उनका मन फिर अजीब सा हो गया। कई लोगों ने अच्छी तैयारी की तो वो लोग बहुत आगे निकल गए, क्योंकि अब उनकी उत्तराखंड देखो उनकी बहुत अच्छी हो गई है, हिंदी उनकी बहुत अच्छी होगी, जीके बहुत अच्छी होगी। बाकी जो लोग भर्ती नहीं आ रही, भर्ती नहीं आ रही, भर्ती नहीं आ रही ऐसे करते रहे, तो उनका आप देख सकते हैं कि आज वो लोग किस तरह से लगे हुए हैं फिर भी, लेकिन वो बहुत पीछे पिछड़ गए हैं थोड़े बहुत, क्योंकि उन्होंने ध्यान नहीं दिया उस समय। सभी को ऐसा लग, लगता है कि उत्तराखंड में पैसे से भर जॉब निकलती है या फिर ऐसा वैसा लोग कहते रहते हैं। तो आप लोग अब अगर इस लिस्ट में मेरिट जो इतनी भर्तियाँ अगर इसमें आप नाम देखना चाहते हैं तो आप आज इसे अपने जी जान से मेहनत करने लग जाइए। तो thank you friend, thank you so much. मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ।